कांग्रेस के इकहत्तर वर्षीय वरिष्ठ नेता अहमद पटेल का निधन। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अहमद पटेल का आज सुबह साढ़े तीन बजे निधन हो गया है। वे गुड़गांव के मेदांता अस्पताल की आईसीयू में भर्ती थे। उनके निधन की जानकारी उनके बेटे फैसल पटेल ने दी। अहमद पटेल कुछ हफ़्ते पहले कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए थे। इकहत्तर वर्षीय अहमद पटेल ने एक अक्टूबर को ट्वीट किया था कि वह कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। अहमद पटेल के निधन पर कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी ने दुख जताया है। उन्होंने कहा, मैंने एक अपरिवर्तनीय कॉमरेड, एक वफादार सहयोगी और एक दोस्त खो दिया। सोनिया गांधी ने लिखा, अहमद पटेल के रूप में मैंने एक सहयोगी को खो दिया है, जिसका पूरा जीवन कांग्रेस पार्टी को समर्पित था। उनकी ईमानदारी और समर्पण, अपने कर्तव्य के प्रति उनकी प्रतिबद्धता, वह हमेशा मदद करने के लिए तैयार रहते थे। उनकी उदारता दुर्लभ गुण थे, जो उन्हें दूसरों से अलग करते थे। उन्होंने आगे लिखा, मैंने एक अपरिवर्तनीय कॉमरेड, एक वफादार सहयोगी और एक दोस्त खो दिया है। मैं उनके निधन पर शोक व्यक्त करती हूँ और मैं उनके शोक संतप्त परिवार के लिए संवेदनाएँ व्यक्त करती हूँ। बता दें कि अहमद पटेल ने वर्षों तक सोनिया गांधी के राजनीतिक सलाहकार के तौर पर काम किया और माना जाता है कि वह उनके द्वारा लिए गए हर महत्वपूर्ण निर्णय का हिस्सा थे। अहमद पटेल के निधन पर राहुल गांधी ने ट्वीट किया, ये एक दुखद दिन है। श्री अहमद पटेल कांग्रेस पार्टी के एक स्तंभ थे। उन्होंने कांग्रेस पार्टी को जिया और सबसे कठिन समय में पार्टी के साथ खड़े रहे। वो अति महत्वपूर्ण थे। हम उन्हें याद करेंगे। फैसल, मुमताज़ और परिवार को मेरा प्यार और संवेदनाएँ।